हेलो फ्रेंड्स, मैं भारती आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ब्यूटीफुल sleeves की डिज़ाइन और इसे मैं तैयार कर रही हूँ थर्टी फोर साइज़ के अकॉर्डिंग। यहाँ से हम कपड़े को देखिए अपनी ओर से फोल्ड करके लिए हैं और जितना भी आपको लेंथ चाहिए आप अपने ब्लाउज़ के sleeves के अकॉर्डिंग ही लीजिएगा। यहाँ से हम लेंथ ले रहे हैं एट इंच में और कपड़े की चौड़ाई मैंने रखी है एट इंच में। लाइन को हम ड्रॉ कर लेंगे और अब हम यहाँ से देखिए sleeves को डाउन करेंगे साढ़े तीन इंच में और डेढ़ इंच हमारा सिलाई मार्जिन का मार्किंग रहेगा। sleeves का आपको शेप कुछ इस तरीके से दे देना है, तिरछी लाइन ड्रॉ करके आप sleeves का शेप लगा लीजिएगा। नीचे से मैंने यहाँ पे देखिए इसकी गोलाई रखी है साढ़े पाँच इंच में और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन को रखा है मैंने। इस तरीके से हम अब इसको कट कर लेंगे। sleeves को मैंने कट कर लिया है और अब हम डिज़ाइन के पैटर्न को तैयार करेंगे। तो ये देखिएगा, नीचे से आपको एक एक इंच मैंने साइड से लिया है, सेंटर से मैंने डेढ़ इंच रखा है और यहाँ हमें बीस सेंटर में ही रखना है तीन इंच पे। मार्किंग अच्छे तरीके से हम राउंड शेप में लगाएँगे। ये डिज़ाइन का पैटर्न इस तरीके से आएगा, देखिएगा। और अब हम इसे मेन फैब्रिक के साथ यहाँ पे लेंगे। ये देखिएगा, इस तरीके से मेन फैब्रिक से आपको क्या करना है, इसको पहले अच्छे तरीके से सेट कर लेना है और इसके बाद हम नीचे से सिलाई से इसको अटैच करेंगे। नीचे से हमें अच्छे तरीके से इसको अटैच कर लेना है। इसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमें कट कर लेना है। इसके बाद हम छोटा छोटा कट लगा लेंगे और इसे हम इस तरीके से पलट कर देखिए अंदर की ओर करेंगे। तो अस्तर के कपड़े को हमें अच्छे तरीके से अंदर की ओर सेट कर लेना है। इसके बाद हम कॉर्नर की सिलाई देकर इसमें फिनिशिंग देंगे। तो ये देखिएगा, इस तरीके से हमें यहाँ तक सिलाई से इसको अटैच कर लेना है। इसके बाद हम साइड से भी इसको अटैच कर लेंगे sleeves को। ये देखिएगा, अस्तर के फैब्रिक को हमें इस तरीके से मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेना है। इसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमें कट कर लेना है। इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था मैंने कट कर लिया है और अब हम देखिए यहाँ से डिज़ाइन को तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर के फैब्रिक को लिया है और इसकी चौड़ाई मैंने रखी है डेढ़ इंच। डेढ़ इंच तक में मैंने इसकी चौड़ाई रखी है और इसे डबल फोल्ड कर कर हम इस तरीके से अटैच करेंगे। यहाँ देखिए अंदर की ओर से हम हाफ इंच लेंगे और बाहर की ओर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर लेते हैं। अच्छे तरीके से कट कर लेंगे। इसके बाद हमें ये पट्टी को इस तरीके से पलट कर सीधा कर लेना है। सुई धागे की मदद से आपको इस तरीके से सीधा करना है। ये देखिएगा, पतली सी डोरी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी ये इस प्रकार से।
हल्के हाथों से आप खींच कर इसको इस तरीके से लें। ये देखिएगा, यहाँ से इस तरीके से ये आएगा। उसके बाद आपको अच्छे तरीके से इसको देखिए यहाँ सेट कर लेना है। इसके बाद हम sleeves में क्या करेंगे, इसका सेंटर पॉइंट लगाएँगे, मार्किंग कर लेते हैं सेंटर पॉइंट से। इसके बाद हम इसके सेंटर में यहाँ पे इस तरीके से ट्रायंगल का शेप बनाएँगे। इसे मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर में लिया है और इस तरीके से ऊपर की ओर से हमें देखिए यहाँ से हमको सेट करते जाना है इसमें और इसमें सिलाई देंगे। सभी पीसेस को हमें इसी तरीके से सेट करने, करना है। तो यहाँ तक मैंने सेट कर लिया। इसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करके थोड़ा सा मिला लेंगे, क्योंकि इसके हमें सेंटर से क्या करना है, यहाँ पे हम लेस को अटैच करेंगे। ये देखिएगा, इस तरीके से हमें कवर करना है सिलाई को। अच्छे तरीके से हम लेस से इसको डेकोरेट कर लेंगे। नीचे तक मैंने सिलाई को लगा लिया है और जो इसमें एक्स्ट्रा लेस है हमें कट कर लेना है। डबल सिलाई हम लगा लेते हैं। और अब हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से दो इंच की चौड़ाई में कपड़े को लिए हैं। दो इंच की चौड़ाई में आप कपड़े को लीजिएगा और यहाँ से हम डबल फोल्ड लगाकर इसमें स्टिच कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें छोटा छोटा प्लेट्स बना लेंगे। ये देखिएगा, नीचे से हम इस फ्रिल को क्या करेंगे ना, sleeves में अटैच करेंगे। तो अच्छे तरीके से हमें छोटा छोटा प्लेट बनाकर इसमें तैयार कर लेना है। हाफ हाफ इंच का प्लेट्स डालिएगा। तो यहाँ तक इसे मैंने तैयार कर लिया, ये देखिएगा। और यहाँ से साइड से हमें क्या करना है, थोड़ा सा देखिए जो एक्स्ट्रा बहुत लगे आपको यहाँ से बढ़ा लेना है। और अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ पे सेट कर लेते हैं। अच्छे तरीके से आप कॉर्नर की सिलाई देकर यहाँ पे आपको सिलाई देना है। ये देखिएगा, यहाँ तक हमें सिलाई से इसको अटैच कर लेना है। तो ये हमारा अटैच हो गया है और इसके ऊपर से हम यहाँ पे लेस को लगाएंगे। तो यहाँ तक मैंने लेस को लगा लिया है। एक्स्ट्रा लेस हम कट कर लेंगे और इसके ऊपर हमें डबल सिलाई लगाना है इस तरीके से।
डबल सिलाई से मैंने इसको अटैच कर लिया है और अब हम यहाँ पे देखिए डिज़ाइन के दूसरे पार्ट को तैयार करेंगे। तो जो हमारा अस्तर का फैब्रिक था, इसे हमें पेपर पे लेना है। न्यूज़पेपर पर आप इस तरीके से कट करके लीजिएगा। ऊपर से आपको यहाँ से हाफ़ इंच बढ़ा लेना है। नीचे से हम दो सूत एक्स्ट्रा बढ़ाएँगे, ये देखिएगा। नीचे से मैंने दो सूत एक्स्ट्रा बढ़ाया। इसके बाद हमें यहाँ पे इस कपड़े को निकाल लेना है। यहाँ से हम क्या करेंगे, ये देखिएगा, जो मैंने पतली सी डोरी को तैयार किया था, इसे हमें इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगाना है। ये देखिएगा। तो डोरी को आप पहले से भी कट करके रख सकते हैं और यहाँ पे मैं मेज़रमेंट करके इसको लगाते हुए, सिलाई देते हुए हम इसको कट कर रहे हैं। ये देखिएगा, सभी पीसेस को हमें इसी तरीके से रखते हुए यहाँ पे लास्ट तक इसे हम अटैच कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ तक हमें इसे अटैच कर लेना है और अब हम इसे देखिए हाफ़ तक ही मैंने अटैच किया है, इसके बाद हम यहाँ तक दोबारा से इसे फिल कर देंगे। ये देखिएगा, इसको मैंने तैयार कर लिया है। अब हम सिलाई ऊपर की ओर से लगाएँगे। अच्छे तरीके से आप हाथों से सेट करते जाइएगा। इसके बाद आपको सिलाई ऊपर की ओर से लगाते जाना है। ये देखिएगा, यहाँ से इसे मैंने अटैच कर लिया है। इसमें जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है, इसे हमें कट कर लेना है। कपड़े को एक्स्ट्रा जो जा रहा है, हमें कट करके मिला लेना है अच्छे तरीके से। तो इसे मैंने कट कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए नीचे की ओर से यहाँ पे हमें पाइपिंग बनाकर इसको अच्छे तरीके से कवर करना है। तो मैंने यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट कलर की ही फैब्रिक को लिया है कट करके, ये बिल्कुल प्लेन फैब्रिक है और सीधे में मैंने इसको कट करके लिया है। डबल फोल्ड करके हम यहाँ से लेंगे। कपड़े की चौड़ाई मैंने एक इंच रखी है और इसे हम इस तरीके से पहली सिलाई मैंने अंदर की ओर से लगाई और अब हम कपड़े को ऊपर की ओर से पलट लेंगे। ये देखिएगा, एक सिलाई ऊपर की ओर से अब हम लगाते जाएँगे।
इस तरीके से फिनिशिंग देते हुए आप इसे तैयार कर लीजिएगा। और यहाँ से अब हम स्लीव्स के साथ इसको इस तरीके से सेट करेंगे। तो पहले आप सेंटर से यहाँ पे इसको सेट कर लीजिएगा। आप चाहे तो पिन की मदद से भी इसे अटैच कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट भी आप अटैच कर सकते हैं। ये देखिएगा, सबसे पहले मैंने हाफ से इसे अटैच किया। इसके बाद हम इधर से भी इसको अटैच कर लेते हैं और इस तरीके से ये स्लीव से डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो गया। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो में अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।